लोकसभा चुनाव से पहले chirag paswan की Party में एक बार फिर से टूट का खतरा मंडराने लगा है। अगर chirag paswan NDA से बाहर जाने का फैसला करते हैं तो कुछ रिश्तेदारों के साथ वो Party में अकेले बच जाएंगे। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। 2020 का विधानसभा चुनाव याद कीजिए, जब chirag paswan NDA से बाहर जाकर चुनाव लड़ने का फैसला लेते हैं, एक बड़ा रिस्क लेते हैं और इस रिस्क में खुद व्यक्तिगत तौर पर chirag paswan को कुछ फायदे तो होते हैं, लेकिन जो भी कैंडिडेट उतारे गए उनकी न सिर्फ जमानत जब्त हुई बल्कि Party टूटी, परिवार टूट गया, संगठन खत्म हो गया। मानो lok janshakti party जो है वो खत्म हो गई थी, दो गुटों में बट गया। एक बार फिर से वो परिस्थिति Bihar की राजनीति में बनती हुई दिख रही है। चूंकि 2024 इसी साल लोकसभा का चुनाव होना है और ऐसे में chirag paswan NDA में है, नीतीश कुमार भी NDA में आ गए हैं और नीतीश कुमार की वापसी से chirag paswan काफी ज्यादा असहज हो गए हैं। chirag paswan को ऐसा लगने लगा है जितने सीटें मुझे चाहिए उतनी सीटें NDA में भारतीय जनता Party अब मुझे नहीं देगी, इसीलिए अब NDA से बाहर जाकर तेजस्वी यादव के साथ गठबंधन किया जाए, इसकी चर्चा हर तरफ हो रही है। लेकिन इन सब चर्चाओं के बीच chirag paswan की Party के एक बड़े नेता के घर पर बड़े-बड़े नेताओं की बैठक इन दिनों खूब हो रही है। खबर है कि chirag paswan के करीबी नेता जो इन दिनों खूब चर्चा में रहे, उनके घर पर प्रखंड अध्यक्ष से लेकर जिला अध्यक्ष और राष्ट्रीय लेवल के नेताओं की बैठक हुई, जिसमें तय किया गया कि अगर इस बार chirag paswan NDA से बाहर जाने का फैसला करते हैं तो तमाम लोग अचानक एक साथ इस्तीफा दे देंगे और Party में बचेगा कौन, तो खुद chirag paswan और उसके अलावा उनके जो कुछ रिश्तेदार Party में हैं वो ही बच जाएंगे। मतलब chirag paswan अगर NDA से बाहर जाकर RJD के साथ गठबंधन करते हैं, इंडिया गठबंधन में शामिल होते हैं, तो वो उनके लिए एक बड़ा रिस्क होगा, क्योंकि वो तो बाहर निकल जाएंगे लेकिन उनके Party के तमाम नेता उनका साथ छोड़ देंगे सिवाय कुछ रिश्तेदार के। क्योंकि 2020 के विधानसभा चुनाव में भी यही परिस्थिति बनी थी, तमाम लोगों के न चाहने के बावजूद भी chirag paswan NDA से बाहर चले गए थे। नतीजा क्या हुआ, चुनाव परिणाम के बाद Party टूट गई। जो लोग चुनाव लड़े थे उन लोगों ने भी साथ छोड़ दिया क्योंकि उनकी जमानत जब्त हो गई। और ये परिस्थिति एक बार फिर से बनती दिख रही है, वो भी लोकसभा चुनाव से पहले। चूंकि chirag paswan काफी असहज हैं, चिराग को अब लगने लगा है कि अगर राजनीति करनी है, ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना है तो फिर NDA से बाहर जाने का फैसला करना होगा। लेकिन यह फैसला काफी जोखिम भरा देखने को मिल रहा है, क्योंकि chirag paswan के करीबी नेता जो इन दिनों चर्चा में रहे, खूब चर्चा में रहे, नाम नहीं ले सकते हैं, उनके घर पर बड़े-बड़े नेताओं की इन दिनों खूब बैठक हो रही है। बैठक का मकसद साफ है कि अगर chirag paswan NDA से बाहर जाने का फैसला करते हैं तो फिर उनका साथ कोई नहीं देगा।
क्योंकि जो लोग हैं, उनकी जो पार्टी की विचारधारा है वो आरजेडी के खिलाफ है, वो किसी भी हाल में आरजेडी के साथ गठबंधन नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर वो अपनी महत्वाकांक्षा को पूरी करने के लिए गठबंधन करते हैं तो पार्टी में खुद chirag paswan, उनके कुछ रिश्तेदार बच जाएंगे। इसके अलावा तमाम जो लोग हैं वो उनके खिलाफ हो जाएंगे और पार्टी से इस्तीफा दे देंगे। मतलब chirag paswan की पार्टी में भूचाल आने वाला है। 24 के चुनाव, इस साल जो चुनाव लोकसभा को होने उससे पहले अगर chirag paswan NDA में रह गए तो ठीक है, नहीं अगर उनकी महत्वाकांक्षा हुई कि भाई ज्यादा सीटों पर चुनाव लड़ना है, जैसे कि चर्चा है, NDA से बाहर जाने का फैसला करते हैं तो फिर उनकी पार्टी एक बार फिर से टूटेगी। चाचा का कुनबा भी काफी मजबूत देखने को मिल रहा है, क्योंकि चाचा अपने तमाम सांसदों के साथ जेपी नड्डा से मिलने पहुंचे, उन्होंने सांसदों का परेड करवा दिया कि देख लीजिए मेरे साथ कितने सांसद हैं। इधर chirag paswan के कुनबे में काफी जो है वो असहजता दिख रही है, क्योंकि न सिर्फ चाचा को लेकर बल्कि चिराग के फैसले से काफी ज्यादा लोग नाराज हैं। क्योंकि पार्टी के अंदर चर्चा खूब हो रही है कि अब लगता है कि इस बार भी हमारा कुनबा chirag paswan जो हमारे नेता है वो NDA से बाहर जाएंगे। अगर वो NDA से बाहर जाते हैं तो उनका सबसे बड़ा गलत फैसला होगा। इस बार कोई साथ देने को तैयार नहीं है। पिछली बार तो साथ दे दिया गया, लेकिन इस बार हम लोग साथ नहीं देंगे, यह तय हुआ है पार्टी के बड़े-बड़े नेताओं के घर पर, बड़े-बड़े लोगों के बीच। तमाम लोगों ने तय किया है कि अगर इस बार चिराग NDA से बाहर जाते हैं तो फिर सभी लोग एक साथ इस्तीफा जो है वो दे सकते हैं। तो हम आपको एक बड़ी खबर जो हमारे सूत्र बता रहे हैं कि chirag paswan की पार्टी में एक बार फिर से न सिर्फ भगदड़ मचेगी बल्कि टूट ऐसी होगी कि चिराग अकेले बच जाएंगे कुछ रिश्तेदारों के साथ, चूंकि उनके पार्टी में कई उनके रिश्तेदार भी, उनके जियाजी हैं, उनके भांजे हैं, कई लोग हैं, तो उन परिवार के लोगों के साथ, चंद लोगों के साथ chirag paswan अकेले बच जाएंगे अगर वो NDA से बाहर जाने का फैसला करते हैं तो। बहरहाल आपकी क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।